दोस्तो अगर आप भी चन्नाई सूपर किंग के फैन है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा आपको ये बता दे कि चन्नाई सूपर किंग के तरफ से आई बड़ी अपडेट अगर अगर आप भी चन्नाई सूपर किंग की टीम में होगा सबसे खतरनाक गेंदबाच की इंट्री सब कुछ बताएंगे आज के इस वीडियो में अगर उससे पहला अगर आप भी CS के वाले हैं तो कमेंट्स में CS के लिखकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि चन्नाई सूपर किंग से जुरी हर अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें दोस्तो आईपल 2024 का सीजन भले ही दूर है लेकिन सबी टीमों ने अपनी अपनी तैयारी अभी से ही सुरू कर दिया है ऐसे में अगर चन्नाई सूपर किंग की टीम की बात करें तो चन्नाई सूपर किंग की टीम ने आईपल 2024 में लाजवाब परदर्सन करते हुए पांच भी बार आईपल का खिताब अपने नाम किया था महिंदर सिंग दोनी के कपतानी में चिन्ने सुपर किंग की टीम काफी मजबूत नजर आ रही थी IPL 2023 में नासिर बल्ले बाजो ने बलकि गेंद बाजो ने भी सांदार परदर्सन किया था और इसी वज़ा से IPL 2023 से खिताब जीतने में चन्ने सुपर किंग की टीम सफल रही और इसी वज़ा से चन्ने सुपर किंग की टीम फाइनल में गुजराट टाइटन्स को मात दे पाई थी आपको ये बता दे कि महिंदर सिंग धोनी की कप्तानी में चन्नेई सुपर किंग की टीम IPL 2024 में एक बार फिर से धमाल मचाना चाहेगी चन्नेई सुपर किंग की टीम ने अभी से ही अपनी तैयारी करना सुरू कर दी है चन्नाई सूपर किंग को लेकर एक बड़ी अपडेट सामने निकल कर आ रही है खबरों की माने तो साउथ अफरीका के तेज गेंदबाज गेराल्ड कॉट जी IPL 2024 से पहले चन्नाई सूपर किंग की टीम में सामिल हो सकते हैं गेराल कॉट जी साउथ अफरीका के बेहतरीन गेंदबाज है इन्होंने साउथ अफरीका के तरफ से दो टेस्ट के अलावा चार वंडे और तीन टी-टी मुकाबले खेले हैं इन्टरनेशनल मुकाबले की बात करें तो गेराल कॉट जी के पास ज़्यादा अनभव नहीं है लेकिन वह लीग किर्केट में काफी अच्छा परदर्सन कर रहे हैं आपको यह बता दे कि IPL में गेराल कॉट जी राजस्थान रोयल्स की तरफ से खेल चुके हैं इसके अलावा गेराल कॉट जी जोबर सूपर किंग एकसा सूपर किंग जैसे टीमों के साथ खेल चुके हैं आपको यह बता दे कि गेराल कॉट जी पहले से ही चिन्नेश सूपर किंग के टीम के साथ जुरे हुए हैं लेकिन अभी तक चिन्नेई सुपर किंग की टीम की तरब से नहीं खेले हैं अगर ये चिन्नेई सुपर किंग की टीम में सामिल होते हैं तो चिन्नेई सुपर किंग की टीम को काफी मजबूती मिलेगी तो दोस्तों आपको क्या लगता है महिंदर सिंग धोनी की कप्तानी में क्या चिन्ने सूपर किंग की टीम एक बार फिर से चैंपियन बन पाएगी या नहीं आप लोग कमेंट्स करके जरूर बताइएगा और ऐसे ही चिन्ने सूपर किंग से जुरी अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें